सर आप आज किस पौधे के बारे में बताने जा रहे हैं?
हाँ जी नमस्कार, मैं एस के पांडे अदिति फाउंडेशन से। अभी तक हमने आपको देखिए महोगनी के बारे में कई वीडियो में हमने आपको पूरी जानकारी दिया था और आज हम बताने जा रहे हैं महोगनी के साथ साथ बहुत सारी बातें जो किसानों के लिए बहुत सारा कन्फ्यूज़न क्रिएट करती हैं कि सर कुछ लोग वैरायटी पर कन्फ्यूज़न हैं, कुछ लोग लगाने के तरीके में कन्फ्यूज़ हैं, कुछ लोग इसकी प्रोसेसिंग में कन्फ्यूज़ हैं और कुछ लोग इसकी बिक्री में कन्फ्यूज़ हैं। ठीक है, आज मैं ये चाहता हूँ कि उन सारे लोगों को सवाल क्लियर हो जाए। महोगनी के बारे में हम पूर्ववत वीडियो जारी कर चुके हैं और बता चुके हैं यह कितना इंपॉर्टेंट है किसानों के लिए। इससे बड़ा पैसा देने वाला आज की डेट में भारत में कोई भी प्लांट नहीं है जिस प्लांट को हम आसानी से तैयार करके और बड़ा पैसा कमा ले जाएं। यह है मुख्य कारण। प्लांट तो इससे भी महंगे महंगे बहुत सारे हैं, लेकिन उनको आप सर्वाइव हर जगह नहीं करवा पाएंगे, आप नहीं लगा के उसको रिटर्न नहीं बेच पाएंगे। बहुत सारी कंडीशंस हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सारी नेचुरल कंडीशंस हैं, बट उनमें से ये प्लांट बेस्ट इसलिए है, आप इस प्लांट को सर कहीं भी इसको लगा सकते हैं, हर परिस्थिति में, हर मिट्टी में, जीरो से पचपन डिग्री के जलवायु के बीच में पूरा इंडिया आता है, आप भारत के हर कोने में आसानी से इसका उत्पादन ले सकते हैं। पहली बात, जो कि हर पौधों के साथ संभव नहीं है। दूसरी चीज़, लोगों के अंदर एक कन्फ्यूज़न आ रही है कि सर महोगनी को मैंने लिया, लगाया, उसका ग्रोथ नहीं आ रहा है। भाई मेरा भी प्लांट कोई दिखा दो इसका ग्रोथ ना आ रहा हो, क्योंकि हमने ऑलरेडी स्वीटेनिया पर काम किया है और मैंने शुरुआत से कहा है कि ये साउथ अफ्रीकन प्लांट जो है, जो लैब टेस्ट प्लांटिंग है, जो हम लोग प्रोवाइड कराते हैं किसानों को, वो प्लांट 80 फीट 100 फीट की ग्रोथ देता है। देसी महोगनी जो वाली आम जगहों पर मिल जाती है, लोग आसानी से सस्ते कीमत पर परचेस कर लेते हैं। हमारा ये उद्देश्य नहीं कि उन्हें परचेस करें। कंफ्यूजन जो आपके क्रिएट हो रही है, जान लीजिए सर, जो देश में पैदावार की गई है वो देसी है, जो बाहर से आप मंगाए हैं वही आपका इंपोर्टेड है, वही प्लांट नेचुरल है। जिस स्वीटेनिया की बात हम कर रहे हैं आपसे, वो 100 फीट हाइट देगा, क्योंकि उनके यहाँ 200 फीट की होती है और अपने यहाँ 100 फीट की होगी। इसी का जो देसी पौधा है उसकी हाइट 25 से 30 फीट होगी। आप समझ रहे हैं ना?
बिल्कुल।
देसी आप सस्ता लगाएंगे सस्ता पाएंगे, सीधी सी बात जान लीजिए। देसी पौधा, देसी नस्ल का पौधा कितनी हाइट देगा? 25 फीट, 30 फीट, 40 फीट।
जी।
इसकी लकड़ी भी कम कीमत की बिकती है, आप गूगल पर चेक कर सकते हैं। इसकी लकड़ी की कीमत छः सौ रुपये से बारह सौ रुपये घन फीट है। और स्वीटेनिया वैरायटी जो बाहर की है, साउथ अफ्रीकन है, वो ढाई हज़ार से साढ़े चार हज़ार रुपये, नहीं ढाई हज़ार से नीचे नहीं है उसका रेट। तो कंफ्यूजन क्लियर हो रहा है।
बिल्कुल।
देसी वैरायटी हमने लगाया तो देसी का ही रेट तो पाएंगे। तो देसी वैरायटी हम लगा करके उसमें हम समय कितना देंगे? तीस साल का। और पच्चीस से तीस साल बाद हम रिटर्न क्या पाएंगे? पंद्रह से बीस हज़ार। बट स्वीटेनिया जो हम लोग बाहर का पौधा लगाते हैं, हम लोग इसलिए लगाते हैं कि एक बार आपको जो भी कॉस्टिंग लग जाए लग जाए, बट आपका रिटर्न दस साल बाद आ जाए, दस से बारह साल बाद यही पौधा आपको सवा लाख से डेढ़ लाख रुपया देगा। आप कुछ और समय देंगे उसको तो दो ढाई लाख भी दे देगा, क्योंकि हाइट में बहुत लंबा होता है, अस्सी सौ फीट बताया हमने। इसका रेट जो होता है सर ढाई हज़ार से साढ़े चार हज़ार रुपये फीट होता है। अब आप जान लीजिए कहाँ छः सौ से बारह सौ, कहाँ ढाई हज़ार से साढ़े चार हज़ार, जस्ट डबल और ट्रिपल का अंतर है।
जी।
तो इनकम भी ज़्यादा होगी, सवा लाख डेढ़ लाख के आसपास जाएगी।
तो मैं कहता हूँ आप क्वालिटी पर काम करेंगे सर तो क्वालिटी का पैसा पाएँगे, नॉन क्वालिटी पर काम करेंगे तो नॉन क्वालिटी का पैसा पाएँगे। तो ये चीज़ें हैं, इसको आसानी से लोग समझ लें हमें किस वैरायटी पर काम करना है, हमें कौन सी वैरायटी लगानी है। इसके अलावा ये वैरायटी कहाँ मिलेगी, आपको Aditi Foundation इस वैरायटी पर काम करती है और वो आपको आसानी से प्रोवाइड करा देगी, आपका होम डिलीवरी करा देगी।
सर इस लकड़ी का उपयोग कहाँ कहाँ है?
इसकी लकड़ी का उपयोग आप हमसे पूछ रहे हैं, आप खुद ही गूगल से पूछ लीजिए।
जी।
ये लकड़ी का उपयोग सर जितने भी जहाज़ें बनती हैं, स्टीमर पानी की जहाज़, और मैं आपको बता दूं ताजमहल के फाउंडेशन में भी ये लकड़ी लगाई गई है, क्योंकि किसी भी नदी के किनारे कोई इमारत खड़ी नहीं रह सकती।
जी।
आज इतने सालों से, अगर सैकड़ों वर्षों से ताजमहल वहाँ खड़ा है, इसका रीज़न क्या है? नीचे फाउंडेशन पर महोगनी की लकड़ी लगाई गई है, क्योंकि ये लकड़ी ना घुनती है ना सड़ती है। इसीलिए समुद्री जहाज़ों में, विमानों में, पोतों में, नावों में इनका प्रयोग किया जाता है। दूसरा, आप जितने भी हाईटेक क्लास के ऑफिस देख रहे हैं, जितने हाईटेक क्लास के जितने भी होटल्स हैं, जैसे आपके five star hotel, seven star hotel, Bharat में हो या विदेशों में हो, कहीं भी हो, लकड़ी महोगनी की ही रहेगी जितने भी फर्नीचर आप पाए जाएंगे फाइव स्टार होटलों में। तो आप सोचिए कि इसकी डिमांड कितनी ज़्यादा है। तीसरा, जितने म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट आप देख रहे हैं, सितार आपने देखा है कितना बड़ा होता है, उस सितार को आप उठाइए जरा सा, वेट में कितना होगा, आधा किलो, डेढ़ किलो।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब आप समझिए इस लकड़ी की क्या खासियत है। ये वजन में हल्की होती है, कलर इसका लाल होता है, बहुत ही शाइनिंग होती है और इसकी सफाई बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से इस लकड़ी की डिमांड पूरे दुनिया में है। क्योंकि हम इंडियंस कंप्रोमाइज़ करना जानते हैं, बट फॉरेन के लोग जितने भी विदेशी लोग हैं उनके यहाँ कंप्रोमाइज़ की व्यवस्था नहीं है। वो वैरायटी चाहते हैं और वैरायटी चाहते हैं तो एलाइट क्लास की लकड़ी चाहते हैं, जिसका का नाम है महोगनी। वो अपनी फर्नीचर को महोगनी में ही बनाना चाहते हैं, क्योंकि उसकी चमक, उसका वजन, उसका जो हल्कापन है, उसकी शाइनिंग, क्योंकि इस पर पेंट और पॉलिश भी आप नहीं लगाएंगे। ये प्योर रेड कलर का होता है सर, बहुत ही खूबसूरत दिखाई पड़ता है। तो आप एक बार अगर महोगनी का इस्तेमाल कर लेंगे, आपके खुद ही समझ में आ जाएगा कि इसके अलावा हम दूसरा नहीं इस्तेमाल करेंगे।
सर इसके कोई आयुर्वेदिक गुण भी हैं?
आयुर्वेदिक गुण इसके अंदर कूट कूट कर भरे हुए हैं। आप वायरल फीवर में इसकी पत्तियां खिलाएं, दो दिन में वायरल फीवर सही हो जाएगा, डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं, जो हर साल आना है। इसके अलावा शुगर पर बहुत बड़ा काम करता है, शुगर के लिए रामबाण दवा है ये। आप इसका इस्तेमाल करें, आपका इंसुलिन बंद हो जाएगा। इसकी पत्तियां और इसका सीड, इसकी सीड की बिक्री मार्केट में आसानी से आप कर सकते हैं, क्योंकि तीन साल बाद ये पौधा सीड देना शुरू कर देता है और तीन साल बाद किसान की इनकम भी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि यह सीड जो है काफ़ी महंगे कीमत पर बिकता है और हर्बल कंपनियां इसको परचेज कर लेती हैं, जिसमें कोई दिक्कत नहीं है।
जी।
आराम से अपना किसान इनकम भी ले सकता है, लगा भी सकता है।
ये सर प्लांट लेने के लिए है किसान भाइयों को क्या करना पड़ेगा?
अदिति फाउंडेशन का नंबर आपके डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा, आप उस पर कॉल करें या व्हाट्सएप करें, अपनी ऑर्डर बुक कराएं, आपके घर तक माल पहुंचा दिया जाएगा। ये हमारी सेवा है उनके लिए। हम फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रांसपोर्टिंग करते हैं और आप अपना प्लांट बुक कराएं, जितना प्लांट की कीमत होती हो वही आप देंगे, ट्रांसपोर्टिंग नहीं लगेगा। भारत के कोने कोने तक हमारा प्लांट पहुंच रहा है, पहुंचाया जा रहा है। Thank you.
Okay thank you sir.